हंसमुख लाल ने बहुत मेहनत से एक एक रुपया जोड़कर आलीशान घर बनाया। उस मकान को बनवाने के लिए वह पिछले तीस वर्षों से एक एक पैसे की बचत करता था, ताकि उसका परिवार छोटे से झोपड़े से निकलकर पक्के और अच्छे मकान में सुखी रह सके। आखिरकार हंसमुख लाल का सपना पूरा हो जाता है। एक दिन मकान इतना प्यारा बनता है कि हंसमुख लाल की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। तत्पश्चात पंडित से पूछकर गृह प्रवेश के लिए शुभ दिन तय की जाती है। हंसमुख लाल और उसके परिवार के लिए सबसे बड़ी खुशी की घड़ी थी। लेकिन गृह प्रवेश के दो दिन पहले ही बहुत बड़ा भूकंप आता है और उसका मकान पूरी तरह से तहस नहस हो जाता है। यह खबर हंसमुख लाल को पता चलती है तो वह दौड़ दौड़ कर मिठाई के दुकान से सबसे महंगी और स्वादिष्ट मिठाई खरीद कर ले आता है। मिठाई लेकर वह घटना स्थल पर पहुंचता है, जहां काफ़ी लोग इकट्ठे होकर उसके मकान गिरने का अफसोस जाहिर कर रहे थे और योजना बना रहे थे कि हंसमुख लाल का रो रो कर बुरा हाल हो जाएगा तो हम उसे संभाल लेंगे और समझाएंगे। हंसमुख लाल वहां पहुंचता है और झोले से मिठाई निकाल कर सबको खुशी खुशी बांटने लगता है। यह देखकर सभी लोग हैरान परेशान हो जाते हैं। तभी उसका एक मित्र उससे कहता है, लगता है हंसमुख तू पागल हो गया है दुखद घटना के कारण। सभी लोग आपस में बात करते हैं, क्या हो गया है, वह इतना खुश है जैसे लाखों की लॉटरी लग गई है। हंसमुख लाल कहता है, हाँ, आज मेरे जीवन का सबसे अच्छा दिन है, क्योंकि मैं और मेरा परिवार दो दिन पहले इसी घर में था। अगर हम यहाँ रुक जाते तो मेरा पूरा जीवन बर्बाद हो जाता। मेरे परिवार मेरे सामने पीड़ा से मर जाते। मैं भगवान का शुक्रिया करता हूँ, उन्होंने मेरे परिवार को बचा लिया। आज का दिन मेरे लिए जीवन दान जैसा है। सभी लोगों की आंखों में पानी आ जाता है। हंसमुख लाल की सकारात्मक विचारधारा सुनकर उसे नमन करते हैं। हमारे जीवन में कुछ घटना हो जाए तो उसके पॉजिटिव पहलू को देखो तो हमेशा खुश रहोगे। अगर आपने नकारात्मक पहलू को देखा तो आप अवश्य दुख का शिकार हो जाओगे। हंसमुख लाल जैसी विचारधारा हम हमारे जीवन में लाएं तो दुनिया की कितनी बड़ी कठिनाइयों को हम हंसी हंसी में संभाल सकते हैं।